दोस्तों आज के Video में हम लोग बात करने वाले हैं लूना जो revival plan 2 है उसके बारे में, क्योंकि जो पहला प्लान था उसके बारे में मैंने बताया था Video के माध्यम से, आप लोग देखे होंगे, नहीं देखे होंगे तो भाई देख लीजिएगा, इसमें मैंने बताया था सब कुछ चीज़ें जो भी चीज़ें। लेकिन ये जो प्लान है ना वो ठीक ठाक वर्क नहीं करा, मतलब ये प्लान वैलिडेटर के लिए सही नहीं रहा, इसके वजह से इसको चेंज करके अभी दूसरा प्लान यहाँ पे अप्लीमेंट किया गया है या फिर बनाया गया है। अब उसमें क्या बेनिफिट होने वाला है, किनको बेनिफिट होगा और क्या क्या चीज़ें उसमें किया गया है और किन किन लोगों को कितना कितना टोकन वगैरह क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, वो सभी चीज़ें बताऊंगा। उस जो पहला जो मतलब प्लान था रिवाइवल प्लान, उससे थोड़ा ज़्यादा मात्रा में इसमें भिन्न है और इसमें बहुत सारी चीज़ें चेंजेस किए गए हैं और यहाँ पे हर एक व्यक्ति का अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, ठीक है, जो भी लोग यहाँ पे इन्वेस्ट किए थे और यहाँ पे इन्वेस्ट किए हैं। ओके, तो Video को पूरा ध्यान से देखते रहेगा, मैं आपको पूरा बताऊंगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लीजिएगा और टेलीग्राम को ज्वाइन किया इसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा पहले फुर्सत में, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऑफर अपडेट जो भी होते हैं चीज़ें मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ, तो इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अभी बात करते हैं ना कि यहाँ पे हुआ क्या है और एक्चुअल में जो भी लोग मिलने वाले हैं जिनको टोकन वगैरह, तो इसमें क्या होने वाला है, सो सभी चीज़ें हम बात कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अभी हम ये जो terra luna के जो ऑफिशियल पेज है इस पर हम आए हैं और यहाँ पे चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट की तरफ से मतलब कि मैसेज दिया गया है। अभी इसमें ना जो भी टोकन है ना वो टोकन जो revival plan 2 है, इसके बाद इनका जो लूना का जो टोकन है वो दो टोकन हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, Video को पूरा ध्यान से देखेंगे तभी भाई समझ में आएगा, अन्यथा आपको समझ में नहीं आएगा, फिर बाद में कमेंट करते रहेंगे कि भाई यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आया। तो इसलिए मैं बोलूँगा Video को गहराई से देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे कि यहाँ पे दो टोकन आ गया और दोनों टोकन में कन्फ्यूजन आपको हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैं पूरा क्लियर बता देता हूँ, ध्यान से समझिएगा। देखिए यहाँ पे समरी की अगर हम यहाँ पे आकर देखते हैं तो यहाँ पे आपको चीज़ें जो भी होगा मैं आपको बताता हूँ। देखिए अभी यहाँ पे क्या है ना कि यहाँ पे बताया ये गया है कि अभी के समय में जो आप लूना टोकन को बाई सेल कर रहे हैं उस लूना टोकन का नाम लूना क्लासिक रख दिया जाएगा, समझ में, मतलब कि अभी के समय जो भी आप टोकन को बाई सेल कर रहे हैं लूना टोकन है जो, उसका नाम लूना क्लासिक रख दिया जाएगा, जिसे शॉर्ट में एल यू एन सी के नाम से जाना जाएगा। अभी उसके बाद में जब यहाँ पे जो दूसरा टोकन लॉन्च किया जाने वाला है जो कि वन बिलियन टोटल सप्लाई के साथ में रहेगा, तो उसका जो टोकन का नाम रहेगा उसका नाम लूना रहेगा। आप समझ पाए होंगे, फिर से मैं रिपीट करता हूँ। देखिए जो पहला टोकन, सॉरी यहाँ पे जो अभी के समय टोकन जो मार्केट में चल रहा है उसका नाम लूना है, लेकिन उसका नाम अभी लूना क्लासिक रख दिया जाएगा, लूना से लूना क्लासिक उसका हो जाएगा, जिसको शॉर्ट में हम लोग एल यू एन सी के नाम से जाने जाएंगे। और जो अभी न्यू में आने वाला है उसका नाम लूना रहेगा, ठीक है, ये समझ पाए होंगे। उसके बाद फिर अगर यहाँ पे नीचे बात करें तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बताया गया है जो कि आप पढ़ सकते हैं, उतना खास मेरे नहीं लगा, लेकिन जो भी चीज़ें यहाँ पे मेन मेन चीज़ें हैं वो आप लोग को साथ में शेयर करूँगा, तो आप लोग देखते जाइएगा। अभी ये हो गया, आप लूना और लूना क्लासिक को समझ लीजिएगा। जैसे अब इथेरियम है भाई, अभी आपको मैं दिखा भी देता हूँ। जैसे आप आएंगे Wazirx या फिर कोई भी एक्सचेंज पे जाएंगे ना, तो यहाँ पे अगर आप इथेरियम लिखेंगे तो आपको मैं दिखाता हूँ सिंपल से सर्च करके। देखिए ई टी एच मैंने लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे दिख जाएगा, यहाँ पे देखिए इथेरियम दिख जाएगा, I N R के पेयर में देख सकते हैं, यहाँ पे इथेरियम दिख जाएगा। और उसी तरह इथेरियम का ही यहाँ पे इथेरियम क्लासिक है, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे लूना एक हो जाएगा, एक लूना क्लासिक होगा। जो लूना क्लासिक होगा अभी समय जो लूना टोकन चल रहा है वो रहेगा। अभी जो लूना रहेगा वो आने वाले समय में जो वहाँ पे वन बिलियन टोटल सप्लाई के साथ में अभी न्यू टोकन लॉन्च करेंगे उसका नाम लूना रहेगा। ये समझ पाए होंगे। अभी इसके बाद हम यहाँ पे अगर डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात करें कि भाई जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वन बिलियन वाला जो लूना टोकन वो कैसे होगा और किन किन लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है, तो इसके बारे में हम समझने के लिए देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे बताया है, ग्राफ दिया गया है, इसके बारे में समझ सकते हैं। हालांकि इसके बारे में मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट दिया था, दे दिया था, लेकिन इसके बारे में डिटेल में जानना भाई थोड़ा ज़रूरी है ताकि आप लोग ठीक से समझ पाएँ, ठीक है। तो आपके साथ मैं पूरा एक्सप्लेन करूँगा। देखिए यहाँ पे बताया गया ये है कि यहाँ पे जो वन बिलियन टोकन है उनमें से 25% हम जो टोकन रखने वाले हैं वो देने वाले हैं वो कम्युनिटी पूल या फिर जो स्टेट का गवर्नमेंट जो है उसमें हम यहाँ पे बांट देंगे। उसके बाद में यहाँ पे जो वन बिलियन टोकन में से एक परसेंट जो होगा वो डेवलपर इमरजेंसी एलोकेशन के लिए वो रखेंगे, मतलब वहाँ पे इसके लिए रखेंगे। और उसके बाद यहाँ पे जो चार परसेंट यहाँ पे टोकन होगा वन बिलियन सप्लाई का, उसमें इनिशियली जो है डेवलपर के लिए उसमें जो भी है वेस्टिंग वेस्टिंग जो भी है उसके लिए ये लोग देने वाले रखने वाले हैं। अभी जो पब्लिक में सप्लाई करने वाले हैं वो यहाँ पे पैंतीस परसेंट करने वाले हैं। अब पैंतीस परसेंट में जो है यहाँ पे होने वाला है वो भी यहाँ पे समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे कंडीशन वगैरह देखिए, पहला जो कंडीशन है जो यहाँ पे बताया यहाँ पे ये गया है कि अगर आपके पास में वन मिलियन टोकन से कम अगर आपके पास में टोकन है तो यहाँ पे ये बताया गया जैसे कि अगर आपके पास आपके वॉलेट में किसी भी एक्सचेंज में हो सकता है या फिर कहीं पे भी हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है कि वो डिसेंट्रलाइज पे हो या फिर एक्सचेंज पे हो, ऐसा कोई बात नहीं। कहीं पे भी अगर आपके पास में वन मिलियन टोकन से आपके पास में कम टोकन है तो उसके लिए क्या है यहाँ पे बताया गया वन ईयर क्लिफ, मतलब कि यहाँ पे आपको एक साल तक, एक साल तक आपको कुछ भी टोकन नहीं मिलेगा। अगर आपके पास में वन मिलियन कम टोकन है, वन मिलियन से कम टोकन है तो आपको एक साल तक कोई भी टोकन नहीं मिलेगा। लेकिन उसके बाद यहाँ पे बताया गया उसके बगल में two year vesting thereafter, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आपको एक साल तक कुछ भी टोकन नहीं मिलेगा और उसके बाद फिर अगले एक साल के बाद में दो साल के अंदर जितना भी टोकन रहेगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पे आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। जैसा आपका टोकन वहाँ पे होल्ड होल्ड रहेगा उसके हिसाब से दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो दूसरा कंडीशन यहाँ पे ये बताया गया है कि अगर यहाँ पे आपका एक मिलियन टोकन से आपका लूना ज़्यादा टोकन है आपके वॉलेट में या फिर एक्सचेंज में जहाँ पे भी, तो उसके बाद यहाँ पे एक साल तक हमें बताया गया कि वन ईयर क्लिफ, मतलब एक साल तक कुछ भी आपको टोकन नहीं दिया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे चार साल के अंदर फोर ईयर वेस्टिंग थ्रेडल इस तरह का लिखा गया। तो इसमें यह है कि आपको चार साल के अंदर जो भी टोकन आपको मिलने चाहिए या फिर देने चाहिए वो आपको टोकन दिया जाएगा, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है, अगला स्टेप यहाँ पे बताया गया कि आपको 10 परसेंट यहाँ पे टोकन उन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा जो लूना होल्डर रहेंगे, जैसे कि यहाँ पे स्टेकिंग रेवेटी या फिर इलिक्विड जो भी है, स्नैपशॉट जो भी है, वो यहाँ पे उनको दिया जाएगा। और यहाँ पे बताया गया दस जनरेटर, मतलब इसमें क्या है कि जैसे ये लॉन्च होगा ना, नया जो टोकन है वो लूना जब लॉन्च हो जाएगा तो फर्स्ट ब्लॉक में मतलब क्या है दस परसेंट ये लोग दस परसेंट का दस परसेंट लोग दे देंगे। उसके बाद फिर जो नब्बे परसेंट होगा वो टू ईयर मतलब कि दो साल के अंदर उनको दस परसेंट जो टोकन होगा दस परसेंट का वो उनको दे दिया जाएगा। उसके बाद इसी तरह आपका आता है यहाँ पे पच्चीस परसेंट, यानी कि यूएसटी होल्डर के लिए, जैसे जो लोग यूएसटी होल्डर होंगे, जो लोग अपने जो भी एक्सचेंज है या फिर जहाँ पे भी वो लोगों ने यूएसटी होल्ड किए होंगे, इनका जो मतलब कि क्या बोलते हैं जो स्टेबल कॉइन था उसको होल्ड किया जाएंगे तो उनको यहाँ पे दिया जाएगा, उनको पच्चीस परसेंट बांटा जाएगा, जिनमें कि उसके बाद यहाँ पे बताया गया दस परसेंट अनलॉक या जनरेटर्स, मतलब कि इसका क्या है, मतलब कि जैसे जो यूएसटी होल्डर रहेंगे उनको दस परसेंट अनलॉक किया जाएगा उस शर्त पे या फिर उस समय जब ये फर्स्ट ब्लॉक इनका रिलीज किया जाएगा, जो लूना का जो नया टोकन आने वाला है वन बिलियन सप्लाई के साथ में। उसके बाद जैसे फर्स्ट ब्लॉक के बाद में उसके बाद जो भी टोकन बचे रहेंगे वो दिया जाएगा, मतलब दो साल के अंदर मतलब उनको ये बांट दिया जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस पूरा है इस तरह का कि सभी लोग को दिया जाएगा, जो टोकन है वो बांटा जाएगा और उसके हिसाब से ये सभी कुछ यहाँ पे बताया गया है, जो कि इसमें टाइमिंग अगर अगर देखा जाए तो यहाँ पे टाइमिंग भी देख सकते हैं। यहाँ पे मतलब कि सत्रह तारीख पाँच महीना का इनका अनाउंसमेंट आउट मतलब हुआ है, जो कि सत्रह तारीख को ये अनाउंसमेंट हुआ है कि मतलब ये जो revival plan 2 के बारे में। उसके बाद यहाँ पे जो अट्ठारह तारीख पाँच महीना दो हज़ार बाईस के साथ में गवर्नमेंट से प्रपोजल आउट हुआ है। उसके बाद फिर इक्कीस तारीख को मतलब ये तेरह करोड़ जो भी ये लिखा गया है, तो उसके हिसाब से बाकी यहाँ पे अगर पूरा पूरा जो नेटवर्क लॉन्च होगा वो सत्ताईस तारीख पाँच महीने दो हज़ार बाईस को लॉन्च हो जाएगा, इस तरह कहना है। बाकी जो भी होगा वो आगे देखा जाएगा, आप लोग को अपडेट मैं दे दूँगा या फिर बता दूंगा। बाकी आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे। अभी बात यहाँ पे आता है भाई कि जो भी आपके पास टोकन है उसका क्या होगा। तो भाई जो टोकन रहेगा आप लोग को मैं पहले ही बताया, जो अभी आपके पास में लूना टोकन आपके अकाउंट में या फिर जहाँ पे एक्सचेंज पे होल्ड होगा या फिर रखे होंगे, बाई किए होंगे, तो वो जो भी टोकन रहेगा वो आपका बदल जाएगा लूना क्लासिक में। आपको घबराने वाली बात नहीं है, जो भी टोकन रहेगा लूना क्लासिक मतलब एल यू एन सी में बदल जाएगा। उसके बाद जो भी टोकन नया आने वाला है वो लूना रहेगा, एल यू एन ए रहेगा, जो कि जो भी लोग उसके हिसाब से होल्ड किए रहेंगे लूना क्लासिक टोकन, उसके हिसाब से ही लूना टोकन उनको दिया जाएगा, ठीक है। तो आप सभी तरीके से समझ गए होंगे। फिर भी इसके अलावा कोई आपके मन में अभी डाउट रह गया है या फिर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर मेरे टेलीग्राम पे ज्वाइन करके वहाँ पर मुझे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई Video के साथ में। तब तक के लिए आप लोग देखते रहें, सीखते रहें। Thank you so much.